हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित हैं उत्तर प्रदेश के नए shiksha sewa chayan aayog के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए UP TET 2023, UP TGT PGT परीक्षा और सुपर टीईटी वैकेंसी के बारे में, इसके साथ साथ प्राइमरी भर्ती से 14 लाख छात्रों के बाहर होने के बारे में और NIOS DElEd, इसके अलावा और भी कई बड़ी लेटेस्ट अपडेट, एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में नए shiksha sewa chayan aayog के संबंध में लगातार कहीं ना कहीं अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे कि सरकार जल्द से जल्द इसका गठन कर दे, जिससे कि आने वाली भर्तियों के जो रास्ते हैं वो साफ हो जाएं। जिसमें पहले नंबर पर UP TGT PGT है, दूसरे पर सुपर टीईटी है और यूपी टीईटी को अभ्यर्थी चाहते नहीं है, लेकिन ना चाहकर भी चाहना पड़ता है, क्योंकि आप जानते हैं कि सरकार यूपी टीईटी अपने फ़ायदे के लिए कराती है। शिक्षक भर्ती कराए या ना कराए फ़र्क नहीं पड़ता सरकार को, लेकिन छात्रों को बहुत ज़्यादा पड़ता है। चलिए मुद्दे पे आ जाते हैं नए shiksha sewa chayan aayog के बारे में। जैसा कि कल ही मैंने आप सभी को जानकारी दी थी कि नए shiksha sewa chayan aayog को लेकर कल की तारीख में कैबिनेट से मंजूरी मिल सकती है और देर शाम को आते आते कैबिनेट से मंजूरी मिल गई। लिखा हुआ है कैबिनेट के फैसले उत्तर प्रदेश shiksha sewa chayan aayog की नियमावली मंजूर कर दी गई है। 3 मंडलों में राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए विधेयक जारी किया जाएगा। shiksha sewa chayan aayog के अध्यक्ष, इसके अलावा सदस्य का जो चयन है वो सर्च कमेटी के माध्यम से किया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता के अंदर मंगलवार को ही कैबिनेट बैठक में शिक्षकों की भर्ती के लिए गठित उत्तर प्रदेश shiksha sewa chayan aayog नियमावली को मंजूरी दे दी गई है। नियमावली के अनुसार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का जो चयन होगा वो सर्च कमेटी के माध्यम से किया जाएगा, जिसके अध्यक्ष जो होंगे मुख्य सचिव होंगे। सूचीबद्ध किए गए अभ्यर्थियों की सूची मुख्यमंत्री के पास अनुमोदन के लिए भेजी गई है। इसके साथ ही 3 मंडलों में राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए नए विधेयक लाने पर सहमति बनी है। इसके अलावा ये भी लिखा हुआ है कि 4 उप सचिव भी तैनात किए जाएंगे। सरकार नियमावली में ये प्रावधान किया गया है कि आयोग में एक सचिव के परीक्षा नियंत्रक, एक वित्त नियंत्रक, एक न्यायिक सेवा, एक विधि अधिकारी के एक वित्त एवं लेखा अधिकारी तथा आउटसोर्स के एक कंप्यूटर IT समन्वयक जो नियुक्त है वो किए जाएंगे। 4 उप सचिव राज्य सरकार द्वारा प्रतिनियुक्ति पर नियुक्त किए जाएंगे, जिनका कार्यकाल 3 साल से अधिक नहीं होगा। उच्चतर शिक्षा आयोग प्रयागराज, इसके अलावा उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सभी पूर्णकालिक कर्मचारी आयोग में समाहित कर दिए जाएंगे। नियमावली की कैबिनेट में मंजूरी के बाद में इसके अध्यक्ष और 10 सदस्यों के कहीं ना कहीं पदों पर जो प्रक्रिया है वो जल्द शुरू होगी। नियमावली में आयोग के कामकाज व उसके अधिकार तथा अध्यक्ष एवं सदस्यों की योग्यता के उनके अधिकारों का वर्णन किया गया है। आयोग को बेसिक, माध्यमिक, उच्च एवं व्यावसायिक शिक्षा संबंधित टीचर्स की नियुक्ति का अधिकार दिया गया है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज और उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग प्रयागराज को इसका नया समाहित कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ अब नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनकर तैयार हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर नियमावली को मंजूरी दे दी गई है। नियमावली को मंजूरी दे देने के बाद से लगभग सारे काम कंप्लीट हो जाते हैं। अब समय आता है शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर अध्यक्ष की नियुक्ति करना और सदस्यों की नियुक्ति करना। जैसे ही सरकार के माध्यम से इन दोनों की भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी, उसके बाद में भर्तियों के लिए जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दी जाएंगी। चाहे अगर वो बात की जाए यूपी में होने वाली टीईटी परीक्षा को लेकर, जिसके लिए सरकार अपने फ़ायदे के लिए विज्ञापन तो जारी करेगी, जो सत्य है। दूसरी अगर बात की जाए UP TGT PGT परीक्षा के बारे में, क्योंकि काफ़ी लंबे समय पहले माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से इसका विज्ञापन तो निकाला गया था, लेकिन नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की वजह से ये भर्ती बीच में ही रुक गई थी और अभी भी लटकी हुई है। लेकिन अब एक उम्मीद की किरण नजर आ रही है। अगर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के जल्द ही सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति शुरू हो जाती है तो ये भर्ती भी ज़्यादा आप सभी के लिए इंतजार नहीं करवाएगी। इसी तरीके से अगर बात की जाए सुपर टीईटी वैकेंसी के बारे में, क्योंकि सुपर टीईटी को लेकर भी लाखों की संख्या में उत्तर प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में टीचर्स के पद खाली हैं और सरकार अगर चाहे तो कभी भी इन पदों पर विज्ञापन जारी कर सकती है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी जो रुकावट थी वो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की थी, जो कि अब लगभग ख़त्म हो रही है। धीरे धीरे एक एक करके प्रोसेस ऐसे ही कंप्लीट होता है, तब भी बेरोजगार छात्रों के लिए इससे अच्छी और बड़ी अपडेट नहीं होगी। तो फिलहाल अच्छी खबर ये है कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग अब बनकर तैयार है। बस यहाँ पर सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति करनी है, उसके बाद भर्तियों को लेकर भी काम शुरू हो जाएगा। अब देखना ये होगा कि उसमें कितना समय लगता है, क्योंकि सरकार के माध्यम से इस प्रोसेस को अभी विधानसभा के अंदर भी पास करवाया जाएगा और उसके बाद ये जो प्रोसेस है वो ज़मीनी स्तर पर आपको देखने के लिए मिलेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात कर ली जाए, प्राथमिक भर्ती से 14 लाख छात्र बाहर कर दिए गए हैं, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को कल लाइव आकर भी दी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। NIOS से DELED करने वाले अभ्यर्थी अब प्राथमिक के शिक्षक नहीं बन सकेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि NIOS DELED जो देखने के लिए मिलता है वो 18 महीने का एक कोर्स करवाया जाता है। अब इस कोर्स को लेकर पहले से ही बहुत ज़्यादा विवाद थे, क्योंकि जो NIOS DELED शुरू किया गया था वो उन टीचर्स के लिए जात उन टीचर्स के लिए था जो इन सर्विस टीचर्स हैं। ठीक है, इन सर्विस का मतलब होता है कि जो पहले से सर्विस में हैं उनकी यहाँ पे बात की जा रही थी। लेकिन बाद में क्या होता है कि बाद में ये फ्रेश रिक्रूटमेंट जो निकाली जाती है उसके अंदर भी अभ्यर्थी आवेदन करने शुरू कर देते हैं और मामले कोर्ट में चले जाते हैं। इसी को लेकर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि 18 महीने का DELED डिप्लोमा दो वर्ष के डिप्लोमा के बराबर नहीं, ऐसा कहना है सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को महत्वपूर्ण फैसला देते हुए कहा कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान यानी कि NIOS से 18 महीने का डीएलएड पाठ्यक्रम 2 साल के डिप्लोमा के बराबर नहीं है। शीर्ष अदालत ने कहा कि सभी तथ्यों को जाहिर होता है कि NIOS से डीएलएड 18 महीने का डिप्लोमा राष्ट्रीय शिक्षक परिषद NCTE ने शिक्षक भर्ती योग्यता के रूप में मान्यता नहीं दी है। कोर्ट इस फैसले से NIOS से 18 महीने का डीएलएड डिप्लोमा धारक नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकते हैं। जस्टिस BR Gavai और प्रशांत कुमार मिश्रा की पीठ ने नैनीताल हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ उत्तर उत्तराखंड सरकार जयवीर सिंह अन्य द्वारा दाखिल विशेष अनुमति याचिका को स्वीकार करते हुए ये फैसला दिया। पीठ ने हाईकोर्ट के उस फैसले को रद्द कर दिया जिसमें कहा गया था कि NIOS से 18 महीने का डीएलएड डिप्लोमा पाठ्यक्रम 2 साल के डिप्लोमा के बराबर है। शीर्ष अदालत ने कहा कि हाईकोर्ट का ये कहना गलत है, दोनों डिप्लोमा बराबर नहीं है। NCTE के द्वारा 23 अगस्त 2010 और 29 जुलाई 2011 की अधिसूचना के स्थान पर ये इस आशय में 18 महीने का पाठ्यक्रम लाया गया था और ऐसी कोई अधिसूचना जारी नहीं की है जिसमें शिक्षक नियुक्ति के लिए न्यूनतम योग्यता के रूप में 2 वर्ष के डिप्लोमा को अनिवार्य योग्यता माना है। यह टिप्पणी करते हुए शीर्ष कोर्ट का फैसला रद्द कर दिया गया। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से साफ कर दिया गया कि जो 18 महीने का डीएलएड कोर्स है, यानी कि जो बीटीसी जिसको आप पुरानी भाषा में कहते थे, और जो NIOS DElEd है वो एक समान नहीं है। इसलिए अब NIOS से डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी आने वाली नई शिक्षक भर्तियों से पूरे तरीके से बाहर होंगे। ये थी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में कुछ नई और बड़ी अपडेट के साथ। Till then take care, tata, bye bye, thank you, thank you for watching this video.